क्या खोब लगती हो, बड़ी सुन्दर दिखती हो, तुम चांद से प्यारी हो, तुम जान हमारी हो क्या खोब दिखती हो, बड़ी सुन्दर दिखती हो, तुम चांद से प्यारी हो, तुम जान हमारी हो तो दोस्तों, कुछ ऐसा ही आलम, हमारे सेंट्रोन हाई स्पीड रिकॉर्डिंग डेक, डबल डेक की भी है, जिसे देखकर, मेरे दिल से बस यही आवाज निकलती है, कि क्या खूब दिखती हो, बड़ी सुन्दर लगती हो, नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं, सेंट्रोन कंपनी का, यह हाई स्पीड रिकॉर्डिंग डेक की, तो दोस्तों, मैनुफेक्चन की बात की जाए, तो यह 90 के दसक का सेट है, दोस्तों, जो 1990 में हमारे पास आया था, और यह साफी सेंट्रोन नाम की बहुत मशूर कंपनी है, जो कि इसी तरह की इलेक्टोनिक चीज़े बनाती थी, जैसे रेडियो, टेप रिकॉर्डर डेक, और भी बहुत से चीज़े बनाती थी, लेकिन आगर आज के टाइम पर देखा जाए दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा हमें सेंट्रोन कंपनी का यही डेक, सेंट्रोन कंपनी की याद दिलाता है, क्योंकि आज भी लगवग आपको कहीं जगाओं पर यह डेक देखने को मिल और आज भी उतना ही दमखम के साथ एडेक चल रहा है, तो दोस्तों, तो रिकोर्डिंग तो इसमें कैसेट तू कैसेट होती है, और अगर आप चाहे मुवाइल से भी रिकोर्डिंग कर सकते हो, जो कि इसके बैक साइड में आउक्स, आउक्स तू एवी का उप्शन है, जह से आप मुवाइल में आउक्स के थूरू, इसमें साउंड देकर, आप मुवाइल में जो भी गाने आप बजा रहे हैं, वो इस टेक पर यहां पर रिकोर्डिंग कर सकते हैं, तो यह जो मैं दोस्तों, यह जो कैसेट बज़ रही है, यह भी मैंने रिकोर्डिंग, इसी में मुवाइल से, क्योंकि दोस्तों, फिल्मिक आने हम नहीं बजा सकते, क्योंकि हमने वीडियो यूटूब पर अप्लोड करना होता है, तो दोस्तों, आज का वीडियो बनाने का मेरा मकस्त ही है, कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि यह बैसे तो मारे सेंट्रों के हाई अधर मेरा में नहीं है, यह सब कूछ चलरा है, साइट उपर यह रिकॉर्डिंग सिस्टम है, और इसे साइट B में हमने कैसे दाली है, देख सकते हैं, मैं इसे भी आपको चला कर सुनाना चाहता हूँ, यह बिखिए पुरानी कैसेट ही है दोस्तों हम इसे इतना ही बचा सकते हैं तो तो दोस्तों आज का मेरा विडियो बनाने का मकसद ये है कि दोस्तों इस डैक में मैं सोच रहाँ कि मैं ये मॉडियूल फिट कर दू Judas जो कि इसको कहां पर fit किया जाए दोस्तों बताईए ये module अगर हम इस डेक के अंदर लगा दे तो इस डेक की life कम से कम 20 साल और बढ़ जाएगी क्योंकि हम जब ये module fit हो जाएगा तो हम इसी module का use करेंगे और हम इसे mobile से बजाएएंगे ज्यादा करके तो हम इसका जो deck system है ये cassette recording system है ये भी safe रह जाएगा क्योंकि ज्यादा हम इससे छेड़ेंगे नहीं थोड़ा पूरा कभी हमें अगर बहुत इच्छा हुई तो फिर हम बजा सकते हैं चला सकते हैं तो इसलिए दोस्तों मैं चाहता हूं कि मैं ये module इस डेक पर fit करूँ और इसके sound का आनंद ले है बहुत ही बहुत ही मतलब कानों में रस करने वाला sound है बहुत ही आप कह सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा मीठा संगीत है इसमें बोले तो sound है तो आप चाहिए इसमें cassette बजाओ चाहिए आप इसे phone से बजाओ जो इसकी जो sound quality है दोस्तों वो एक बार अगर आप सुनेंगे त तो आप मैं 100% guarantee देता हूँ कि आप इस deck के fan हो जाओगे और आप कहीं से भी चाहोगे कि मुझे यह set मिल जाए तो दोस्तों वैसे तो मैंने इसमें एक छोटा से speaker लगाया अभी लेकिन जब यह तियार हो जाएगा तो फिर मैं इसे बड़े speaker में भी बजा कर आपको करते हैं इस module की तो दोस्तों इस module में जो है देखिए आप यूसे drive लगा सकते हैं memory card लगा सकते हैं और इसके लगने के बाद इस deck पर FM भी बज़ेगा तो FM के लिए तो हम back side में कोई antenna एक fit कर देंगे और यह kit जो है तो कहां पर लगाई जाए बता सकते हैं आप कहां पर इसकी बात मैंने भी बहुत सोचा थोड़ी देर पहले तो मैंने डिसाइड़ी किया दोस्तों मैं इसे यहां पर लगाऊँगा यहां पर यहां पर हम कटिंग करेंगे थोड़ी सी जो यहां पर इस तरह से यह फिट आ जाए इस तरह से फिट आ जाए हम यहां पर इस चैदर यूक में भी बलोत्री हो जाएगी और सुम्दर दिखेगा सुम्दर तो यहाँ दोस्तों बहुती सुम्दर है देक लूक वाईज बहूती प्यारा है यू सेट देखी आप क्योंकि आपंवियक कि अमान तो दोस्तो ऐसा लूक तो सेंट्रों नहीं बना सकता था जो कि ये अपने आप में बहुत ही अधवुत, बहुत ही खुबसूरत है लेकिन दोस्तों आप ये मैं समझना कि इस पर मोडियूल लगाने के बाद ये विकार हो जाएगा नहीं दोस्तों इस में मोडल लगने पर ये आप समझो कि इस डैक में चार चांद और लग जाएंगे और ये और भी जादा यूसफूल पहले से भी जादा यूसफूल हो जाएगा दोस्तों क्योंकि हम कुछ भी जो है इसमें हम इसका साउंड का इसके बेस्ट ट्रबल का आनन दे सकते हैं और इसमें बड़े-बड़े स्पिकर लगा के अपने घर को ओम थेटर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इसका काम और जब तियार होगा पूरा तियार बन के जब तियार हो जाएगा दोस्तों तो आपको भी देखने को मिलेगा और सुनने को भी मिलेगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही जय हिंद जय भारत